सारे ही विद्यार्थ्यानु प्यार परी सत्रिया काल और शुरू करिए साहित दे रूप दे विचों अगला रूप गजल विलक्खन तरीके राण पई तुसी वीडियोनु बात तो बाद शेर करना है चायलनु सब्सक्राइब करना है ते कंटीनू बजा देना है ताकि जीवे ही नवा वीडियो आवे तो आठे मोबाइल दे उत्ते नोटिफिक के सना सागे पर इसे परकार दे कोई कजूसी ना करो पर और बात तो बात शेर करो ताकि मनू भी थोड़ी एनर्जी मिले और होर वीडियो है जो मैं पावा पई आव शुरू करिए गजल पंजाबी विच जड़ा गजल है वो फार्सी काव प्रमपरादी देड है पारत ते पंजाब विच इस दा परवेस मुसलमाना दे परवेस नाल ही संबंद रखदा है अधूनिक पंजाबी कवता विच गजल रूपा कार उर्दू गजल तो प्रभावत है अर्थ ते प्रवाशा गजल दा जड़ा अर्थ है अगर आप उसनों वेखिए तो महबूबा नाल खेड़ना और तनाल इश्क दियां गल्ला करना ए जड़े है सुर्वाती दोर ते एंदे अर्थ किते गे अथे ओ शेर जड़े औरता दे जीकर विच कहे गे वोन और अनों इंप्रेस करन लिए इश्क दिया बाता महब्बत दिया गल्ला जिंदा विच के तियां होन शुर्वाती दोर ते एज़ा कामसी पर आवदली है ओ केंदा से कि गजल उस दर्दनाक आवाज नुकेंदे ने जो शिकारी कुत्या तो जान बचाओं लिए निरास होया ही रन संकर्दे समय करदा है शिकारी कुत्ते ही रन दे पिछे पैजन दे ओस टैम फिर जदो आवाज करदा है ओ दर्दमी आवाज है देडी ओस तो संबन्ध किता है कावखेतर विच एह शब्द दर्दमी अते प्रेम दी तडप वाली कवता लई वरते आगया है क्योंकि रन दे पिछे भी कुत्ते रागे अंदे बड़ा ओ दर्दमी आवाज करदा है तो उसे तरीके राण कावखेतर दे अंदर दर्दमी ते प्र विशे देवे चाज दी गल किती जावे ता हर विशे देविच गजल है जो लिखी जा रही है गजल दा अर्थ कैया ने रसी सूत जा दोरा भी किते है पर परंतु ए वद पर्चलत नहीं है क्योंकि इत्थे जेड़ा है गज प्लस लेवाला उचारन है उसनों सीद विच र होन जे डाल किती जावे गजल जे कवीता दी एक वनंगी वजों संबंध होन दे आरंभ होन दे दो मत है परी पहला मत है जेड़ा ओता केंदे है कि कसीद्ध पढ़ना पहले जमानिच पढ़े जादे सी पढ़े अजय जो मत अनुसार कसीद्ध और उसदा सोध्या होया रूप है कसीद्ध भी एक किसम दी कवता ही है एस विच की कितलिने राज्ये महाराज्य तो इनाम लें नहीं और ना दी वडियाई विच कवता लिख दे है जिसनूं कसीद्ध पहले दे ए बड़ा परचलत यह भई क सब्सक्राइए जैने हैं, राज महाराज्या दी वड़ियाई लेई, जडि कभी लोकसी ओ कसिदे परदे सी, जिस्च ओन अदी बड़ी वड़ियाई कित्ती जांदी सी। कभी राजय महाराज्य दी वडियाई पर प्रेम का दी सुंदर अपे प्रेम दे वर्णन नुकें देने फिर प्रेम का दी सुंदर ता वर्णन उन्नु प्रभावत करन लई लिखे जान लगए पर कसीदा जोसीगा जे उस दी गल करिए कसीब्दे पढ़ना राजे महराजी दिवडियाई तो समद्दत एक होर मत है जिस विच किया है कि गजल दा आरंब है इरां दे वेचे दसनी सदी तो होया है पई पहले पाग वेच तस्बीव अते फार्सी दा एक गीत जिसनों चामा केंदे ये पई तस्बीव ते चामा एंदे बेल तो गजल दा आरंब होया है तस्बीव पेमिका दी संदरता आते प्रेम दा वर्नन या कसीदे तो ही फिर अग्ये चलके जड़ा उन्दा गां बंडया गया उन्नों उस दुछ तस्बीव वरते आगया उस्विची वड़याई उन्दिये पई तस्बीव दे अंदर भी वड़ी आई है उसे चोड़े आई कि ति यंतियां दिए राजे मराजे दि करलो अपने प्रेमिका दिक अधिकारलो किसी भी हुआ एक गीत जड़ा तस्वीब और चामबा ए मिलके जो है गजल बने दुज्जा माते हैं पहला माता है कसी देया और दुज्जा माता है तस्वीब पलस चामबा मिलके गजल बने ए भी मातने भई और भी फार्सी गजल वीच इसक है जिड़ा इश्क केंद्री महात्ता गजल वीचे विशेय पक्खों बड़ी संकिर्णता हों दिये पई ऐसे बहुत है विशेय नहीं परगटाए जा सकते परंतु पंजाबी गजल का वरूप विचे विशेय पक्खों विशालता प्रदान की थी भई शुरू-शुरू भी जिरूर सही बढ़ आई तो संबंध गजल लखए अंदी सी परंतु अधून अधुनिक अगर आपका वेखिये आपने पाठकरम है जडा 11 बार भी नपाठकरम आउस चैजल शामल है बैकी ते होर जड़ा उतला पाठकरम है उस देवीच बिजल शामल नहीं तैस विशेय देखिए तक ला इश्क दानिये होर भ तो तीक, साल पहला जरूर या उस्तों होई, जैदा पहला, ऐजा मन्य जंदा से कि अपना जड़ा पंजाबी गजल है, ओ जड़ी पाकस्तान आली, फार्सी आली या उस्तों गाह चलिए, उर्दु आली गजल तो परभावत है, परन्तु होन दें समय अगर कही है, ता होन ओ उस्तों अपना पिच्छा शुड़ा सु किये, उन्दा एक वक्ष अपना एक रूप है पई, पंजाबी गजल ने, अपने स्थापत हो गया है, और सुर्जीत पातर बैस विच बहुत बड़ा योगना रहे है, पई, निवेकला बनाता, पंजाबी च अपनी होन दे जड़ लिखी जा रही है ऑड़े, हर विशया दे उते, तोसी वीखोंगे बॉड़ दिया कि तह पड़िया हो रैक वख वख विशया दे, वक वह विशया दे ने, वाक वुष स्था उते गजल लिखी आ है और इसे कानतों तो लिःबशत, व sow camping किता है, बहु है बॉड़ देंदर ते यंदा दाइरह है पंजाबी देविचा के होर हुआ देया है ते उसको बाद जेड़ा दिवान सिंग है बैए प्रोफेसर दिवान सिंग उन्हें कुछ विशेष्टा मां दसिया ने दिया ये पहली विशेष्टा है पहली विशेष्ठा देपने को दिवाना है यह पहली विशेष्टा है दुझी सूफी रहसवाद क्योंकि सूफी रहसवाद ही कभी सी ओ प्रेम करते सी कि ओस प्रमात्मा देना प्रमात्मा दे प्रेम विचे डुब्बे होई उगलना करते सी आपनी त्योस रब दिगल किती है अगे अश्लील विचारा तो संकोच, दिवान सिंह ने आके आए पई, गजल के विच किया अश्लील विचारा तो संकोच किता जाना है, पई ना आना, बेकार, गंदे, श्लील विचारा तो दूई रखी है, ए दिवान सिंह दी विशेष्ट के है दिवान सिंह, और वैसे देखे जाए तो इश्क बारे गल्लाओं दिया है तो वह सकते हैं, अगे ब्यांस की होए नमीनता होए, सजरापन होए, मोलकता होए, रोचकता होए, होनी चाहिए, जैनमीनता होगी कोई गजल पड़ूगा ता ही नजारे आन कि वह पुराणिया गल्लाओं पड़के के जैन, नमीनता, रोचकता, मोलकता, मोलक ओनी चाहिए, कुछ नवापन सजरापन, किसे दी नकल ना होए, मोलकता, नकल ना होए, अपने आपचे एक वकरी की रॉणिख मोलक थेन पूरता यह पूरी नपूरता यह पूरता वह चाहिए और त्याने रखना जरूरी है और टखनी तेवाओ अपार अग्ये सब्सक्राइशNew खांग 120 तकनीक पहे ओ सबरे पर अग्या पंदब का आगवल करने तकनीक पार अग्याना होँकि जैनल को परन्तु बाच भी तुसी कवता लिखने चाहूं गजल लिखने चाहूं तो ऐस तरी के ना पक्कीपीडिक राद माँगे पई गजल लिखना भी चाहूं ता तुसी लिख सकते हो उन्दी तक्नीक तो अनुपता लाग देगी एंदे बारे आपां अगे चर्चा करांगे समुच्ची गजल परंप्रादा ग्यान उन्हों गजल परंप्रादा ग्यान होना चाहिए है क्योंकि उत्तों ही फिर कुछ सिखूगा करूगा लिखूगा यह जरूरी है सिद्धा के में काम चलेगा एक कुछ खास्यता ने पई दबारा गल कर लेने इश्क दे बहु पक्की विश्यादी प्रदानता सूफी रह सबाद तसवफ दिगल असलील विचारा तो संकोच ब्यांच नवीनता मॉलकता रूचकता तकनीक दिनिपुनता समुची गजल परंप्रादा ग्यान होन अग्य गल करिए गजल दिया किसमा प्रकार गजल है पावगत तोरते अगर देखिए पावदे अदारते अगर देखिए ताँ दो तरिक्या दी है पहली मुसल्सल ते दूजी गैर मुसल्सल खुल अन्तर्संबंधथि याद करना सबूएस फिसी टेंग कर लियो मषिला सब आसब चीट्रों कंदायों आज प llot आगों केoof किया खुली यर कर ययो गालेंगर देखिए पैल भी या जाज़्वरह किशह क्खः फोधनेश प्रट कुशी और 麥े जैर मुसल्सल्सेर कही जड़ा एक वचार एक उदेश रू लेकर चल रहे है है कच लिछ अ कै उसी विचार टो संबंदतत है जिदि एक अचैने नी बीकाल जय कर तो थो 转े और लूसक्तरी ऑसकहले इस तो कटनी ऊने के पर forms ते जिनने भी ओवचार पेस किते हैं, सारे एक दुझे तो अंतरसंबंदत होनगे, गैर मसलसल, इसलिच हर शेर अजिड़ा, सुतंतर होंद रखेगा, ते पाव परदान होंदे हैं, हर शेर दी वकरी होंदे, एक शेर है, वखरा वचार, दुझे च वखरा, तीजे च वखरा अंतरसंबंदत नहीं होनगे, एक गैर मसलसल, मसला याद रख लिए, उसन आपनो याद रह जालेगा, ठर्टुकान ते देदार पे, तुकान आंता है, जड़ा उस देदार ते, मुए दस ते मुकफा, मुएदस है, जड़ा, इसमोच काफ़या पे रदीष दनोह मिलंगे, परिशा थे मुएदस देदार, काफ़या भी मिल siitä, मुखरा कारणेगो झानता है, और मुकफा, मुकफे मिलीच सिर्फ काफ़या मिलेगा, तुकान तमेल होएगा, काफ्या तुकान तमेल नी나 मुन समझ काफिया मिलेगा और काफिया की यह रदीश की एक एक चीज नों की करने चंगीतर जान देया पर और गजला दा संग्रा है उसनों दिवान के दे दिवान गजला दा संग्रा है कि एसम दिवान आख देए होन गाल कर देग गजल में तो अनुक्या सीगा पहला भी आज अपना एड़ा ग्रूप एवार्सेप ग्रूप ओनलाइन अलेंदा उन्दी विच मैं क्या सिक गजल पढ़ योपी तुसी पढ़ी ओडिये और जिन नहीं पढ़ी होई ता कोई दिकत नहीं कि थे अपाँ और गोर कर दे हैं जेकर हबीब चंगे ता फिर नसीब चंगे तू कर ना दूर सानू आपां करीब चंगे भई तानवानतों की लेना सानू गरीब चंगे चानन जो अणने हन ओ हन अधीब चंगे मैं मिट गया तू कहने तेरे नसीब चंगे दुख विच मनावन सुख जो साथों गरीब चंगे निर्मल जो वसल मानन साथों रकीब चंगे यह जड़ी गजल है तोड़ी सामड़े इसी चो दोक लड़ा है जो मैं छड़ती हैं परी सब तो पहला अगर गल करिए तो है की शेर भी परी गजल दी एक इकाई शेर होता है अथे गजल विच शेरा दीगें कि दी कोई बंदस नहीं हो दी शेर दो तुकां ते दारत होंदा है बई दो तुकां दी जड़ी काव टुकड़ी है जवे आ रही आ एक शेर होगे अब दो तुकां दी काव टुकड़ी एक शेर फिर अगला है जड़ा आ हो गया फिर अगला है यह हमी करके चलता जाए रही आप दुझ्या शेर तीज्या शेर ऐस तरीके रहा चल दे रहा है जड़ा ओ अरभी पाशा दा शब्द है देखो आई गजल कित्तों अरभी फार्सी तो आई और शब्द की अधिकतर अगर देखेंगे शाइट दे रूप ती शब्द है ओ अरभी फार्सी तो आए गई गई अखर देविची लगी विए पई तेकी सास्ते आपा एनू वर्ण माला देविच जोड़िया सी अरभी फार्सी दे जड़ी वर्ण ओन दा उच्चारन सही तरी किरण हो सके ऐसली जोड़िया थी नाम तो ही पता लागरे गजल थल्ले बिंदी लगी यह उस तो ही पता अब एक गजल दी एक आई है शेर पर और शेरा दी गिनती दी कोई बंदस नहीं जिनने मर्जी अगे लेक सकता है शेर दा अरभी पाशा दा सब्सक्राइब अर्थ जेड़ा ओए शेर देवाल शाब्दकर्थ सेर देवाल जिस तरह वाल वावना सवारना गुनणा नाल शे उसे तरह शब्द रूपी वालानू किसे खास तर्तीव तोल वैर वजन देवीच रखन नाल शबद्धी सुंदरता वद्ध जाल दीए एसकण एसनु शेर किया जाता है उसे तरिके नाल शब्दनू सुंदरतिके नाल सवार देड़ना वह वी सोने लगजन देए एसकण शेर किया जाता है अैका कि दो तुकां ते दो तुकां दीयों कि टुकडी है हर शेर देन्दर दो तुकां ओना या ने ये आपकाने पता लागिया और हर एक तुक न्मिश्रा चैनल ये अ को ऑढ़े दो तुकान शेर हो गया इन्नों की को मांगे मिश्रा हर तुक लूं मिश्रा कमा ज और मिसरा और जे मैं थे तोक करना एक की गल और तुक ने बारे आपां साहित दे रूप अच्छ लगातार पढ़ रहे हैं पर लगातार पढ़ रहे हैं तोक की हों दिए और एथे गल की ती गजल दे विच हर शेर में अंदर दो तुक हों गया इंदे दो तुक है जेकर हभी जानहें ता फर नसीब चंगे आता हो गया शेर दो तुक कला अगया उंड़ तुक नू ओ ना था मस्तुन भी एस्टुन nadतुक के वांगे तुत्क नू की कम से तुक नू को मॉजने अंदर दे इक्क लाइन अंदर तुछन मिशत लग अंसe थो स्जा लू तुसी हों नूछ एक कर रखीब चंगे था फिर नसीब चंगे अंडो तोल वजन काफी रजी एंदा सुमेल होगी है ता इसनो की को हऊ ये गजल दी जमीन को अगे जैदो कफिया रजीफ तोल सब कुछ मिल जा दे То दाना उसनू घर्दी जमीन के देए हॉन गाल जरी मतले दी एग मतल्ह जना परफ बहुसे हैर उंदे उसनु मतल्ह कर दिए पॉर्द चैनल मने जरेख पहलो शेर किड़ा जैकर हमी मोचंगे ता फिर नसीब चंगे और जरा पवार शेर है ऐसनु मतल्ह कर दो आख देए पर आत्यान रखिए बार पहले शेयर मतला और बतले जी की खासियत है गजल दे पहले शेयर मतला केंदे है और गजल दा आरंद जी शेयर तो होंदा है ओई मतला है जवें आ रहा है जेकर हवीब चंगे ता फिर नसीव चंगे मतला जरा अर्भी पाशा दा शाव्द है ओगेंदे सूरज दा चड़ना जिस तरीके राण सूरज चड़ दा है पही ऑसनों मतला केंदे है ऐसी तरीके अगजल चड़ भी है शुरूआ दिये तो उसनों की केंदे है मतला केंदे है मतले नूं पंजाबी शेर कुछ मुखडा भी केंदे है मुखडा मुखडा में यंदा मुखडा की है यंदा मुखडा है जी जेकर हवीव चंगे ता फिर नसीव चंगे एक ही है मुखडा कहलो पामे अपां मतला कह लिए एक ही का लह और इननल्श की हगा काफिया तर दीफ-साव उन इपई काफिया और cigarettes का लेवए समान एंद शोंने आफ जोने जोना को शोले लिए लोजी काफिया तुकांत में लूँ काफिया केंदेवे काफिया बार बारा होगा जड़ा बार बरावे हर तुकदा तुकांत मिलदा है जिसनों काफिया के आजन्दा है और एश दे अंदर एश दे अंदर देखो जेकर हबीब चंगे ता फिर नसीब चंगे जड़ा हबीब है बई किये हबीब देविचादे को बैय काफिया मिल रहे है तू करना दूर सानू आप करीब चंगे फिर आप बैय मिल गए इव इव आ रहे है एक काफिया है और पहले जेकर हभी चंगे अधीब काफिया है तुकान तेथे मिल रहे है पई नसीब नसीब काफिया बैय फिर उस्तों गे तू करना दूर सानू आप पां करीब चंगे करीब काफिया जी इव आगया तनवानतों की लेना सानू गरीब चंगे अलो जी अगरीब है जेड़ा आप आगया है जेड ऑंडर आधीव चंगे अधीव चंगे अदीव ची आपईव झावे जेड़ा काफिया अ इस टागया निरमल जो वसल अमानन आप थो रकीब चंगे कै अलो जी रकीब इस मिच पिर डिन आगया अ गया नहु आढ़िस का wings यानी एंदा काफिया है होने रदीफ तोक दे अखीर ते काफिय तो बाग जो बार बार आ ले उसनों रदीफ कहें दे बार बार ओ रिपीट होगे गापई जब आदे कुछ चंगे एठे रिपीट हो गया आठे भी चंगे रिपीट हो गया तू करना दूर सानू आपता रकीब चंगे अथे भी आ गया यह रदीफ है रदीफ स्थिर रहन रहें पई अचंगे जड़ा रदीफ है एक ही है स्थिर रह गया बदलेगा नी बार बार आ रहे हैं और काफी है तो बाद आ रहे है काफी है तो बाद आवेगा बार बार आवेगा एक ही होवेगा रदीफ होवेगा रदीफ और काफी यह तुकांत में वार वारा ओना पיב के पहstudA करीब है एक ही यह काफी हो मतलच काफिया यह रदीफ शेयर दें अंदर हर इसवी काफी जड़ीस होई गा और रहातरा रहाते हैं नशीभ के रदीफ हो रहा हैं कहंने जीद को कोई भी गजल देखे लेहाँ गजल लेकिट शुरुया तो अनदी है वो तो उसमें फिछ जिए होग गजल मुरह से बई काफिये तर रदीफ ढोले म्हों तर containing वजी ओवेगा काफिया ते रदीफ दोनों भी लड़िए जिन्दगी फेर है किस खुषी वास्ते आदमी जे नहीं आदमी वास्ते और खुशी वास्ते आदमी वास्ते यानि की पहले दे विचे काफिया देर दीफ रिपीर ओर अब भी खुशी वास्ते अदमी वास्ते ए दुर्जा शेर में पढ़े आसी जिंदगी फिर है किस खुशी वास्ते यस तो गलील है आदमी जै नहीं आदमी वास्ते आये हूं उनस्ट की आ अखकी है P करें जुन्हों काफी है एन दीक एक है यद्ट काफी के यह इसितिक आफ्यक जोग shy आदमी इन काफी बारबार हो एं कर पारिया क्ली жड़ी है पहले ज़दा शेहरे हैं जीनों मक्ता के देहां दिये एकासियों तुंदी है काफिया अरतीफ दोनं ओनाँ बार रपीट हो रहे हैं पतलव एंઅत loss通 और अगले शेह अंद हैं सानूं एथे देख लो काफियर अधीफ रिपीट नहीं होया अग्ये रिपीट हो रहा है आप करीब चंगे ऐसा शेर वे अंदर एथे करीब चंगे आया है परन्तु एथे तुकांत मिल नहीं होया इस तो पता लगए गया कि आज एड़ा है अगला शेर है और अगले शेर दे जिएख आ, तो कहा, आ मिश्रा है ऐस दीविच काफियर दीफ नहीं मिलillちゃん है अगली तो एउस काफियर रिपीफ मिल रहे है इत्तो अपर वह अंतर पता लागञा कि अबर इस दीविच मख्ता है लिगिच काफियर दीफ दौनों बार रोटपीट हो रहे है दोनों बार ए रिपीट हुएगा परन्तुव में दस है भई उस घजल दिखी है मुए दस होनी चाहिए उस दुछ काफिया ते रदीब दोनों मिल दे मुकफ़ा सी जा नहीं होंदा ठीक है अपनु शुरुवात पता लगया अपनु मतलई बरे पता लगया अगला शेर जल गया पर पॉस्त दुछ मिदे को तनवान तो कि लैना सानु गरीब चंगे अधिक जबिचे काफियर दीज मिल खेंद लीए अथे नीज ए आँस तो अगला शेर है पर ऑस तो आगला श तुकांत में नहीं हो रहा है और एक मिष्रा छाड़के उस तो अगले भी श्रह लेगा वाद जन्हें भी शेर आंगे उन्दे जड़ा मिष्टा वेगा उनदे रिच काफियर रदीफ मिलेगा उन्दे पहला वीचाफियर रदीफ नहीं है एस तरीकिन चल्दा जा खबेकर अधिर्णार शेर है और सो आख़ये मतला मकता भई मकता मुकत था है रख लिख यह ता कि अटिए मतला मकता को इन चक फासना जो इसलिए मुक्त याद कर लिए मुख्त और के नहीं चरह मुक्त को कि लखें कि अरे शेर इन यह मतला सब्सक्रमा चाहि कर फासनल जो क्लभी नाम जता खालत है जो वरतदा है जो पातर शाथ दिया जिनिया गज़ा की दिटाब कनद निरमान पीज अधो राकीब जंगे लिटें निरमन है उसल लखाणी दानाम है इच्छो पता तखल्स उपनाम कुछ भी हो सकते हैं पई ये थो अपनों पता लग गया और इसी करन एक ही है मकता है मकता अर्भी पाशादा शब्द है जिस्दा अर्थ है कटेया हुया शब्दर्थ दसे कटेया हुया पर गजल वीच मकते तो पाव है ओ शेर जो गजल भी समापती वह जो अर्चेया जन्दा है कानी खतम उस्तो बादक गजल नहीं तुरेगे जिस्दी शेर दा तखल्लस उपनाम या कल्वी नाम हुवेगा शांग दर्चना कारता तो कुछ दानों लाजब्यव अगमंदिय आपकोच केन देजरूरी के इस जविए जरूरी को यह गजल से फिर्टि कातम होगह यह उस्तो पर हम दीजे मकता हो दय syne जिए जडां मक्त ईव लाजमी है स्टिएने मैं पाबंदी नहीं मुखे टॉट एक वर मखतामें पर द्रॉज टर संगाल मेक नितु जिप्स इवर्क दी इससे दिह मधिसी घूशी वाश्या बिर मंथे इसी ता रचेंग कैंब जिए दोस्ति टो आ थी नाव आगया तरसेम कभी दना आगया जिस दी हाजरी नाड एशेर है जिडा मकता बन गया पर एमें इस दे विच निर्मल आगया पर एस दी हाजरी नाड आजड़ा शेर है ओ मकता बन गया होन की एक सारे जड़े शेर जड़ा शेर सब तो मसूर होगी जड़ा शेर सब तो मसूर होगी उन्हों शा बैठ के इंदिये शा पैठ क्योंकि बैठ बाजी चल दी सी ना पहला ताह करके उस लुकें देया है शाब लेट है ऑे जाओ आखे प्लीच तूर ना दूर सानो करीब चंगे आरें तू करना दूर सानो आपक्ड करीब चंगे आ शावें being के सबत्तर आंडी था तूर ना करकर बहुत ता बैत हमस्ता है पूछ सकते हैं तू आण interject चान्दी बोट ही काट संबावना आए की छाटो वैशा बैत के राइए बोट कट संबावना है आशा वह सबनाः गोडिया उत्तम शेर एक उत्तम शेर आजिटए उत्तम SHERश्ब्थ वढदिया सेरे रड़ा वो साबेत है बबर शेर जीन आपा के लिए वह शाबेत गजल दी सर्चना दीक विशेष था ए भी है कि इस विच पस्ट ब्यान दी था संकेत कि से रमज नन गाल दा होना जूर। गजल दी अंदर। तुक नूं गजल दे अंदर मिस्रा केंदे तैस दे विच देखो कि दो मिस्रे पहला शेर है तेड़ा पहला शेर होगा उस नूं कमांगे मतला मतला भई अजय को तो अब लगाती थोड़ा दमाख लग गया तिक मतला ली आप फ़र दमाख लाले आप चलू जलू तो इंदा की होगा मतले दा काफिया ते रधीफ दोनों मिलती ओड़की और काफिया की ये काफिया तुकांत मेल रधीफ काफिया है तुकांत वैं परंतु होगल गया हभी नसीब र्करीब करीब गरीब ए काफिया और हब आधीफ रधी DülarRO मतला या नहीं पहीर चलू जिन्नेशां जिदु शेर उनके बाद अले उन्हां मुट़ने दो tapat दो किलेगा पचिती कई निए रधीच हे फिरे दोत कुर्गी श्में आध़ने इमने कले रधीफ पेली जी नीहीं मिलें पटेक्र अखरी निए कर दे benefici हुआ एमें कर देकर दैसे आखिट कॉवेगी पसनो Noel गेत ही गल कर देंब गीत कंदे है वह तुसी कि बड़े की गीत सुने ने है उन्हां गीता नो उसी गोरता कर देए हूं उनने ही गल भी प्हेरा दिसी SHOO起ो सुने है होड़े कि पर बाशा करने पभे ता आपन दिक्कता आजूगी तो कि आपने गीत सुने उना प्रबाशा करने है ता आप मेंट ज़ाड़ा यह अपने अंदर त में दर शंधा अहां पहला है क्योंकि विश्देशन आप इस दी पर आप साकरनी यह इस तो संबंध देर हो सकते आ आयस तो समाइश अश्हब देस तो समद्य तू सकते हैं न वर यद्ह पर आपा जानों किसी चीज बरे आपा जानु होगे जह पर जानु होगे जैने गीत तु आपा जानु हो गाई तू पाज अजी पोई प्रबाश्चा आज है अजैने मरती पुछ अच्छ लिए कुछ जान करी लेने हैं अंतर मुखी को होता है कि गीत कि अंतर मुखी आपनी प्रेणा निजता निजी वलवले नुँ अपने अन्भूतिया विचारां पर पहा नाल जोड़ है तो गीत दिसरजणा करता है तो से गीत वीचे होने है कोई बीजी विए लो सारे गीता वीच की है कि आपनी प्रेणा जड़ी निजता है, निजी वलवले है, उसे विछे दस्या गया, जिनने जड़ा मर्जी गीत लाके देख लिए हूँ, ओके ना मैं इद्धा, मैं इद्धा, एमे, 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 करदा है, एक कोई भी रॉमांटिक गीत ले ले लो, उस दे भी चोव अपने वलवले हैं, जड़ा आजाना चाहिए है भई, तो आजे सामढ़े, उन्दे रॉमांटा की यह, ओन्दा आई है, जो अन्दी प्रेडा है, जो अन्दी निज्टा है, निजी वलवले है, और कंया नू ता गाने ने प्रभावत कर देंदी, इन्दी अन्य प्रभावत कर देंदी, कि फिर जो गली आप को हारी गान लग जाने यह, उन्ने अन्ना असरंदास किते है बंदी, कि वन गली जो निकल दे, ताउ गाना लगा रहे है, और उजे बस चाह गया तो अन्ने मोबैल दू अप्ते गाना लगाने, तू सुन ले लो कनु को शुना यह, यह उन्ने उत्ते ना प्रभाव प जिन्दे कहानी जिस गाने मिचे फिट होंधी है, अगला बार बार वी गाने सुन दे, कहीत आप पी चाह के देंदे, सारा देन ने की गाना तभी रुखते है, आपना आपना समा होंदा है, दौर होंदा है, फिर बाद चुपागी ती गीत सुन लग जान दे, जड़ा अब इजव गाया ही ने जा सकते, फिर गीत का दा, और ऑस तो अगेन संगीत आतमकता होएगी, संगीत आतमकता दा गुन होगी गा, अब दौनिक पार्ति गीत आपने रूपी दानवा जो पच्छम दे लिर्क दारिनी है, अंग्रेजी दा लिर्क ओ गीत है, जो लायर लाय लायर तो बनने हाई, लायर पंजाब भी जिलिखता है बही में, यरी अलू यरी अलू जू लायर एเรา यिरिक तो बने है लिए कै लवाईर चलो आपने तकर बिर्धाइल अंदखे नीरिक और करhe दा कि निर्ट को गी धृट युट लायर लायर की cotton dei सजय कोई भी ना़ साज एन और म tablet समझ सकते हैं जिस्ट हो बजाया के जुस्तulator जा सके उत्थों फिर गां प्रबाशा गड़ी कहीं पर कहिंगा ने गीत दी थां वैनिक जा स्वरुद्धी भी किया है शब्द बरतले गीता तो आपा जानू है चैनी तरह बड़े आपा गीत सुने हैं अपरी रविंदर नात्य गोर की केंदा है कि मन वीचे जदों एक वेग परे अन बहुदा जनम होंदा है तो उसनों गीत विच प्रगटाए बीना बंदा रही ने सकता फिर गीत गावेगा गुणगणावेगा जेता वो चंगा विचारक है ता खुद दे लिख दवेगा और जो चं को गीत जडियो बार बार सुन रहे है ओन दे मूच निकल जानकी ओ बोल नंदे मूच विच्छो निकल जानकी त्यों गीत जिड़ा उस संधरबजी गल करांगे बिल्लकारी जिड़ा जिड़ा मन वीचे जदो वेगा वेगा अन बोवाएगा बलवला पैना वेगा ता फिर गीत जब जाएगा रोगा उठेगा पही थैगल कि कि इंदे गीत में चकवी बारी तरतानो अपने में समेठ के ओन अनुस्वय दे रंग में चरह नगी ता है फिर कावरे चना करता है ए है कल दी गल भी से यह बार दी दुनिया नू की कि न्दे ओपने समेठ लें पर फिर स अधिरा बार आंदा है गीत बनके और ए गीत दी प्रबाशासी तो अटे मान दे अंदर कोई मनी वलवला है कुछ भी है संखेपते अगर के दिये अनभाव वलवला जजबे जो अंदर जनम लेंदे है फिर उसनो आपा बंदा प्रगटाई भी नहीं रहा सकता है तो प्रग इने था लगबग स्वर्तिताल बिना किसे गीत नो मिवर्तिताल फर गीत जाड़े कि इनदा सिаноस्य रुन वह पॉल्व सिर्फी भी नौह भी दसनी पीर पैरी मोस्दे है परभाह प्रबंद स्थें पाग से मेलापक त्रूब्... त्रूब... स्थें अंग.. एक तुक जडेत स्थें थें भाई.. जडेत स्थें रहें टीए ений प्रणांड एक ỗमले जिन स्था रहति यह प्राइजां अलग क्योंड हो अजय पर विडिकर उसी अजी है से जोओट से हमें अण इसे पाणी पानी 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 का टो गया व्याइट आता विड्यद वे था स्थाई आंत्रसांचारी क्या अफोरों की पहाँ होती है ,.. स्थाई आंत्रासंचारी के अभोग अन्त्रा आप अफ्री में , आप ओग अखीर लापे , अजिए हैं , थोड़ी हैं , आफ्यलकी में धी真的是 काकłem , तासंखेब चले लिने तुरू स्थाई अंत्रा संचारी ते अभोग है उसनों वड़े अंतम पागे जेड़ा ओभोग है के बारी आभोग और तुरू के बारी आइवन दे आभोग और तुरू दे विचकार दी एक पद होंदा है जिसनों अंत्रा केंदे हैं आए तो आपा तुरू सबज लिए पई जिड़ा स्थर सब्द है जिसनों की टेक केंदे गाने विच एक बार आंदी है बार बारो नूँ फोलो किता है पाई उसनों उसदे इर्दगर्द जेड़े विचार है उस्थर जे जांदे है अगला परकट कर गांद आ है तर्फ जांद निए जांद केड़े है तक जो सब्सक्राइब कर बाव क्योंकि यह स्वीच की है जड़े मान देविच पाव है ओन्नु इता आगला परकट करता है कोई देखलो पाई पला हनी सिंगाला देखलो पावे दोसी सिद्धू मुश्याले गाने देश्टो ओकेंदा मैं कांग्रेस लड़ेया यह मैं फनाने कांग्रेस दिविच लड़ेया या फेर उन्ने दस्या भई लास्ट्राइड आई लेंच पाई होर शुरुवात्ती आगड करते विचार बेचार अगें यूज्य कैंडे यह ओंदे ओगले दारुली कर कर देके दारुपी यह चिया असी दारुपीणी यह प्र हाज चिकुछी कर लो ओ तैन पैलादे कर दे चार पैलल दारु तो भार ले आंधीनी इन अगे जदों आधर शेड़नगे पाव गीत आत्म निष्ट रूची वाला हुंदा है अते गीत दी रचना किसे पाव दी प्रेडना तो हुंदी है पाव गीत दी आत्मा है गीत दा जनम ही तिब्र पाव दी स्थिति विच हुंदा है पई सच्चा गीत सर्ल, खण में ही तिब्र मन वीगद से उस्था होना है गीत विषेज्ट मनों दी सा विच लिख्यागा यांदा है ओथे पाव द тебе विचे पहचान चीन होंदी है। पाव है। मन्दे विच आपा किसी मूर्त नू वेख लिया। तो संबंदत आपने मंच पाव आगे। और आपा गीत कुन वरान लाण लागे। लेख को होगा जड़ा। किसी मूर्त नू विखेगा और फिर उस दे मंच आओगा फिर ओपाव है जड़ा। वो बैत ओरेगा गीत लिख लिख देगा। जैमें एक पगत है। वो जड़ो पगवान नू देख दाए मंच पाव पैदा हो जाए। फिर ओ पगवान तो संबंदत गीत है। वो लिख दे है। ता साइड सोंगता सुनने नी चाहिए पाई यह सण मनुदास होए। ऐस दी बजाए ता दुझे पगती पावना ले सुन लो ता वदी है। क्योंकि अस टैम लोड भी है फंद आपदी परमातमरान जुड़े रही है ता कि फैदा भी होए मांच शांती पैदा शांती अग्ये गाल करिये निजता निजी वलवले निजी वचार निजता तो संबंधत है। प्रैक्टिकल चकर देखिये था सिंपल जी गला जिन्नू जेजे विचार होनगे ना उजे गीतो नुपसांद दूने जेजे विचार होनगे यूट्यूब सोशल मीडिया देंदर ओस देख रहे हैं पई किसी दा भी तुसी अगर मोबाइल लेलों और फटाफट यूट्यूब या गूगल दो तैने दुरुदे तुसी करो वार्ट सेपते तो अनुपता लग जिगा किस तरीक के दा पता है इसी कर लोग आज कर मोबैल देने किसी नूँ निजता बहारी तत गीत विच दुजैली पूमी का रख दे हैं स्वैदा प्रकटावा पावनावा कल्पनावा गीत विच प्रकाशन कवी दा मुख देश हैं गीत विच कवी अपनी निजी पीड़, दुख, दर्द, खुशी, गमी, आसा, निरासा, हरस, विसाद, करुना, देया, गुसा, गल जानी, लज्जा, आद्धिभाव व्यक्त करता है, जब प्यार चागया, ता प्यार अला गीत लिखता, दुखी हो गया, सैड सौंग लिखता, गुसा आगया, तर गुसे अला नहीं छड़ देता, नूँ चकलो रखला दे, लेलो भाना, तमकाना, ऐस तरीके ना, उत्सा आ निज्टा तो संबंदत है, गल, निज्टा भी अन्दा पाव है, फिर अग्य संखेपता, जेको गीत हो नेरा संखेप हो दे, बड़ा गीत होगा, बन्दा बहुर हो जेगा, गीत दिये खासियता है, तत है अन्दा संखेप, आजकल तक गीत आ रहे है, सवा दो मेंट दे, दो मेंट दे टाई मेंट दे, जाए तो जएदा अगर गीत देखिये ता आपा साथ तक मेंट दा होंदा है, बसाने, ऐस तो जएदा बड़ेगी तक ले बना दे नहीं, क्योंकि पैशन निगा आज का लोकाज, पर दास-दास मेंट लेगीत शोरन, तेक खास यह तोर की आपने यह संखेपता, जिड़ा में दा पाव है, बड़े ही संखेप रूप दे विच निगान का लेना है, बहुती देर तक जिए पाव नुखिच दे, ता उप्रभाव हीन पाल दूगा, इस कारण आवेग दी परबलता, पाव दी परबलता, गीत दे प्रभाव नू ति आपने पाव है परबलता, जिनन तिखा होगा, जिनन चोटा होगा, जिनन तिखा होगा असर उन्दा वद्ध होगे, जिनन लमका करोंगे, ग्यासा वड़े हो, स्वाधनी आना, संखेपता, अग्ये फिर संखीता तमकता परबलता, इनना सब तो तुसी जानू ओ, कोई नम शब्द नी वरत्रियाम संगीत演 अतमु टनु बृती वेत इसनं हुड दो पाव सुर्प आलउप संगीपी नहीं ए ए फसारी अंतरमु की कवितता प्रदानानों गोड़ है कोमल शब्द बरते ने ऐज शब्द बरते हैं लाय ताल नो चल दे जान संगीत नो कोमल शब्द सुजजी शब्द जड़त वर्ना दा जोड अखरा दा टोकना साहिथा दा सूर्दी समानता होगी इस द्वारे एक एजा संगीत पैदा हो जावी एस संगीत आत्मकन दा अधार है सुचजी शब्द जड़त वर्नादा जोड अखरान दार्टू का सुर्दी समानता संगीत सबद विच ही होन्दा है बाहरी संगीत नालो आंत्रिक संगीत वदमात पून है जो गीत विच पावदी तिक्खन ता ते उट्टेजना करके होन्दा है ते गीत दे अंदर संगीत है जड़ा ओभी होना बड़ा जरूरी है आज कले नदा वद्द प्रयोग किता जा रहे है अग्ये है पाव एक्टा जैड़ा भी पावले के चलने हो तुसी उसदीच एक का होना साही रही है और वेख्या जावे जड़ा भी गाने है पंजभी गाने फुसी वेखलों कर देंßen Eatonka naarai प ждा next Tomanda witheten Metro मंदों और आगर कोई मुंदी पिछे लगए ता मुंडेर अर जो मुंडा कुडई पिछले हैं तर अंन मेंट देंंधर उनने की करना है कि उना दी फ्रेंड्शिप हो जानी है तैनल मेट दे अगले कार्द दे है और दो वारक तोर देखिये था बहुत लुखा कम है और वैसे देखिये था थैनल मिंटा जागला ने अन्यवर्डी स्टोरी सना थी अगला आया एक्सिडेंट हो गया मर गया या कर गया खाप गया पिच्छा कर दे कर दे और एदर किये की तैनल मिंटा जबास कोफी टी बगयरा साब कुछ चलो पाव एकता देखो एथे किनी जवर्डस ते मलव टाई कंटे थे रहा है टाई मेंट या तैनल मेंट ना कहलो चार मेंट देखियो उस गीत दे अंदर इननी बढ़िया स्टोर पाव एकता देखो ना जिसकारण के खिच पंद है गीत एक स्वय पुर्ण चना बन जान दी है जिसे पाव एकता दा संचार हुजान दे सारे पाव है जो एक हुजान दी है जे खेंड़े रहेंगे ता आपनों समझी नहीं आवेगा और वो पूरा ही नहीं हो सकेगा सिस्टम ता एसकारण पाव एकता जरूवी है किसी विसेज पावनों सिर्ज्या जान्दा है और पाठक और सरोत्ता उसी दे बारी सोजदा है उस दे एकता नू एकका रख्या जा साहज अंतर प्रेना बैए साहज यह अंतर प्रेना हो दिये अते सुबावक प्रगटा तक्का नहीं हो गएगा प्रेमी कोर। अंतर प्रेमी का रख्या जो क्रेंणों वेकता जोGarde फोटो पेन दे 말씀 को प्रेमी को बेख है जो प्रेमी को बहिए जने तरो गीत फोटो केढ़ है जो नहीं कि सार्ट केल्द गीतली जिलुली एक्डम है इंदर के सार्थ ग्योर्पी एक Extra गार आढा मिन अप्र खेंध ले ऊंतर सोशब्ली घ्षय चाई इत वीट विच कवी ने सिद्धी ते सहज अब एक्ती द्वारा पाठक ते स्रोपते नू कील दिन्दा है वो इत्तों यूदी कवी दिकुशलता दा प्रमान है कि शुभाक ता गीत दे अंदर जुरूरी अगें सुभावक प्रगटा जे ना प्रगटा किते ना सुभावक जा लगड़ा सीथ एवनी आए सुभावक जओगे फिर नजारे नहीं आनके क्योंकि लोग जो गाने नूवेख दें ओ गाना प्रबावसली ताहीं बनेगा जे उ अपने लगेगा यह ता अपनी स्टोरी लग रही है क्योंकि भाईया जेड़ा आशक टैप दा बंदा होएगा नूँ अपनी स्टोरी और जे की ते की इंदे कोई पगत टैप दा बंदा होएगा तो ओकेवे प्रमात्मा नूँ पारे है उन्हों यह लगेगा वई आतरी अन्तर प्रेणा अंधी है वह उस्तों प्रेश तुन दा रूलिक दिन्दा है और यह प्रगता सुमाव को ना चाहिए जैसे अब होएगा ता सदारीकर नहीं हो सकेगा जड़ियों गलक केना चांद है उपाठक तक है श्रोते तक है और नहीं पहुँच सकेगी गीत हिट न आसे उनकतों प्रगता किता है शब्दा दी जड़त किती है जड़ा उन्हें अपा प्रगताया है ओ इन्हें सबाव करिया आपनु बदह ग या एक आप लिए पदिया आप अपनु गीत है यह चाहिए ओसा हिए जाइन उसने मतलब ऑथव ब्रेक में यासा तब थोड़े थ प्रन्तों सताज में गीत लिखें और अंधरों प्रेरत हो या उने एक सो बावग जब प्रग्टा किता हो और जदों उसनु लोगा ने सुने आता हो जड़ा मैसेज देना जाना सी जो गलकना जाना जाना सी उचलीगी होड़ आपनों इंदर ले पक्ष तो देख रहा है पई आप इत्थो ऊस चीज नूँ समझने है एथे राइट रहे एथे लखारी है जेड़ा की गीत लिख रहे हैं गीत अत्ता दीवर्तों कर रहे हैं परन्तों आप ऐस साइड नहीं ऐस साइड आपन नहीं क्योंकि एक गीत अंदर पावैक्ता अंतरप्रेणा सुभावक प्रगटा है उस दिरा ही ओ कामयाब होंदा है गीत लिखन लेए उन्दे अंदर वीजी या परन्तु आप आप उसनों कीगे तो वेखे आप उसनों वेखे आप उसनों वेखे और गीत बचा लिए जए मेरा मुह है बचा ऑर अंदर पास लेटर लिख रहे है ऐथे गीत हैकिर है उन्दे शिजर खा रहे हैं अधे प्रवहे आपा ही करना है अथो है तक पौश लाये पावा पधा गीत मालिख सकी है पावा अपा गीत वेख रहे है उसनों ही अन्दे पिछे ज़िभु आन्स पीड्यना का टरी उस तो आडी पीड लोख पीड बनाटी से अमरता परितम ने बनाती से हिट होए तो उसी गीत लिख देओं अपनी पावना अपनी निजता अपनी पीड जो अपनी ने बनाती तो हिट होएगी संखेप था संखेप होवे बोर ना वोजे बना संगीत अत्मकता संगीत जरूरी पाव एकता पावधी एकता होनेच देखेडने नी जाईदे जेखेड़ गेले गानगे आकी ये ज्यासाजा बदलो वे दुज्जालों साज अंतर प्रेणा अंतर प्रेणा सुभावक सरंचना भाई शैली टंग टिविशा सरंचना उंदी भाई रचना तो थोड़ा जाग्ये चलिए सरंचना भाई किस तरीके नो बनेया हुया है पूरे मेल जोड़ देनाण अपसी जड़ा समूर्टत है उंदी अंधर जड़ित तने उनना दाघठ्ट ठभी उंदी रचना तो गान दा शब्द है सरंचना जुट दा जुज्जानाण संबंध एक जुट है और उन्दे अंदर जड़े होर छोट छोटे जीना रणों जुट बनेया है उस दा संबंध है सरंचना है को होनी जरुई है जै मैं या देखो उठी और आज जुट है और ए जड़े ने जुझ है ता एस तरी किना जे सिस्टम बढ़ूगा कोई भी है उसने गीत सब्राइस लिख लिख्या है ता उसी सब्सक्राइब अचाहिक है एक मुठ्छ होने चाहिए यह पे खेलर मिं नहीं होनी जाए अ चैनली जोर्दार शेली टांग जेड़ा है हूंदा एकंटांग ओ जोर्दा रहुनी विशा विशा कोई भी ज़ेध चैता जोत वाड़े मा मर्जी विशय दे अंदर तुसी गीत लिख सुख दे। पर वर्डर्ज वर्थ ने ता एक क्या सी गार कि छोटी तो छोटी चीज तो कवी दिम्बान वेचे गंबीर पाव उत्तेजी तो हो जानदा है छोटे-छोटे विशय बारे भी गीत लिखे आ जा सकता है और गीत ती सर गटा शुरू तो लेके अखीर तक होंदा है इसलिए पावना दी एक ता दी अत लोड़ है और गीत आंत्रिक विश्कास होवे सुन्दर ता जनम लेवे और पूरी तरह शबद संगीत ते लेन जोड के विशेश कोमलता मधुरता पैदा करदवे स्थर जित वे तिब्र पा अलोकिक आंन्द पैदा कर जड़ोसर हो जानगे यहांना सारे तत्तान जरू गौर किता जावेगा जावेगा जड़ोसर इंद आ इक महान रचना है जो पैदा हो जावेगा और यह सरा अगर तुसी कर सकतने और अबेड में तरह एक ता पहाव निजता शंखेपता संघीता अपने पीड नू अपने पाव नू लोग पीड बना देना अपनी खुशी नू लोग कांदी खुशी बना देना उदों फिर की होगेगा कि गीत है जेड़ा वो सफल हो जा रहेगा कि हिट गीत है तुसी लिख सकोंगे पर इनना उते चल दे उते आण रखके यह तुसी गीत रिखना चाहने हो तक गीत लिख सकते हो हंजी